जिले की करजा थाना क्षेतर में एक महिला के पती की मौत के बाद रिष्टे में लगने वाले ससुर ने उसकी मान भर दी इस मामले की पूरे क्षेतर में काफी चर्चा हो रही है बताया जा रहा है कि पती की मौत के बाद अपनी सास के साथ रह रही एक महिला को उसके रिष्टे में लगने वाले ससुर ने मांग भर दी और शादी करने की इच्छा जताई है जिसकी शिकायत उसने अपनी सास से की और उसके बाद उसकी सास ने सारी दास्थान पंचायद को बताई फोर ही, पंचायद में दोनों ससोर और बहू का सिर्ख को मुंदवा कर मुजफरपूर नियूज पूरे गाम में गुमाया इसके बाद पीरिता ने गुरुवार को थाने में मामला दर्ज करवाया है मामला दर्ज होने के बाद सभी आरोपी फरार है दरसल मामला करजा थानक शेतर का है बताया जा रहा है कि करीब साल भर पहले एक महिला की पती की मौत हो जाती है इसके बाद वह अपनी सास के साथ रेकर अपना और अपने बच्चों का लालन पालन करने लगी उसके घर के परोस के ही एक व्यक्ति का आना जाना शुरू हो गया जो रिष्टे में उसका ससुर ही लगता था वो ही एक दिन घर में अकेला पाकर पर उसी ससुर ने बहु की मांग भर दी इसके बाद इस मामले को लेकर गाउं में खूद बबाल हुआ और इस पूरे प्रकरण पर पंचायत बैठाए गई इस मामले को लेकर पंचायत में फैसला लिया गया कि दोनों बहु और ससुर के सिर मुंदवा कर पूरे गाउं में गुमाया जाए जिसके बाद पीरिता ने इस पूरे मामले की शिकायत थाने में की शिकायत के बाद पूरे मामले को लेकर पुलिस द्वारा जाच शुरू की गई पुलिस पंचायत में शामिल लोगों की तलाश कर रही है पुलिस की जाच के बाद से सभी आरोपी फरार हैं और उनके द्वारा पीलता पर केस वापस लेने का दबाव बनाया जा रहा है